एक नजर डालते हैं आज की कोरोना अपडेट पर आज कोरोना बाधितों की संख्यां 1799 पर पहुँची है कल तक कुल 1667 बाधित थे 24 घंडे में 132 बाधित सामने आए है मौलाना आजाद वाड बलारपुर के 22 वर्षिय पुरुष की कोरोना सिम्रुती हुई है इस बाधित को श्वसन और अस्थमा की परिशानी साथ ही निमोनिया होने से 24 अगस को ग्रामिन अस्पताल बलारपुर में उपचार के लिए उन्हें दाखिल क्या गया 26 अगस को सुबस साड़े पांच बजे अंटिजन चाचनी में वहाँ पॉजिट्यू पाया गया था आगे की उपचार के लिए शास्की वधिकिया महावी द्याले और अस्पताल में उन्हें दाखिल क्या गया बाधिक को कोरोना के साथ ही श्वसन अस्थमा साथ ही ब्लड प्रेशर निमोनिया होने से 26 अगस को शाम शास्की वधिकी महाविद्याले और अस्पताल में उनकी मृत्यु हुई तो वहीं दूसरी मृत्यु आज 27 अगस की सुभा तेड़ बजे 60 वर्षे पठानपुरा वाट चंद्रपूर में रहने वाले पुरुष की मृत्यु हुई कोविट केर सेंडर वन अकादमी से 25 अगस को तो फर तीन बजे उन्हें श्वसन की परिशानी होने से शास्की वधिकीय महाविद्याले और अस्पताल में ताखिल गया था पिछले 24 घंडे में इन दो वेक्तियों की मृत्यू हुई है। उपचार ले रहे बाधितों की संख्या 696 है। अब तक 181 बाधित ठीक हो चुके है। तो महीं चंदरपूर के 19 तेलंगना का एक, मुल्डाना एक और गर्चुरिली एक ऐसे कुल 22 बाधित की मृत्यू हो चुक है।